और जय हिंद दोस्तों, आ, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा SUPERTET की महागाथा सीरीज में एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, जहां पर अंतर्राष्ट्रीय संगठन, राष्ट्रीय संगठन जैसे यूएनओ आदि प्रमुख ऐसे संगठन जिनके बारे में पढ़ेंगे। और यहां से आपकी परीक्षा में दो प्रश्न फिक्स आते हैं, जैसे बात करें अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, खाद्य संगठन और संयुक्त राष्ट्र संघ और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, अंतर्राष्ट्रीय अणुशक्ति और इन सभी ऐसे प्रश्न जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। मतलब अगर आप परीक्षा में बैठने जा रहे हैं, विविध के 30 नंबर में से दो नंबर यहाँ से फिक्स है। ये इकोनॉमिक्स में भी पढ़ेंगे, ज्योग्राफी में पढ़ेंगे, लेकिन आज हम लोग जो तथ्य पढ़ने जा रहे हैं ये विविध में प्रमुख राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संगठन जहां से परीक्षाओं में बार बार प्रश्न आते हैं। तो बिना देरी किए अब हमें अपने क्लास की शुरुआत करनी चाहिए। पहला प्रश्न आपके डिस्प्ले पर है। अगर आप सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, साथ में कॉपी कलम लेकर बैठिएगा, क्योंकि हमारा उद्देश्य आपको सिलेक्शन दिलाना है, हमारा उद्देश्य आपको नौकरी के नजदीक पहुंचाना है। इसलिए हम केवल प्रश्नों की व्याख्या को उत्तर ही नहीं बताएंगे, बल्कि उनकी व्याख्या करेंगे। जो पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे उसे लिखवाते चलेंगे। ये वीडियो काफी बड़ा होगा, लेकिन आपके सिलेक्शन से बड़ा नहीं होगा। तो ये वीडियो वही देखेंगे जो अंतिम रूप से सेलेक्ट होना चाहते हैं। तो ये वीडियो का टाइम आपको पता है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। इनमें से कौन सा सार्क का सदस्य नहीं है, फटाफट कमेंट करके बताइए। जो साथी वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करिए, जवाब दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सार्क का सदस्य नहीं है, सभी साथी फटाफट कमेंट करिए। जो भी साथी वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें, सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सार्क देश का सदस्य नहीं है? देखिए यहां पर ध्यान दीजिएगा, सार्क जो है ये दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन है। इसका फुल फॉर्म क्या है? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन है। अगर सार्क के देश की बात करें तो यहाँ पे लिख सकते हैं, यह इसकी जो स्थापना हुई थी, सार्क की जो स्थापना हुई थी, सार्क की स्थापना, इसकी जो स्थापना हुई थी ये 8 दिसंबर को हुई थी। कब हुई थी? 8 दिसंबर 1985 को हुई थी। अगर इसके देश के बारे में बात करें तो पहला अफगानिस्तान है। कौन सा पहले? अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान है, बांग्लादेश है। ऐसे पूरा लिख दे क्या आप लिख लेंगे क्या, हम लोग बोल दे रहे हैं। देखिए अफगानिस्तान है, भूटान है, भारत है, मालदीव है, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका है। लेकिन पूछा इसमें से कौन सा नहीं है, तो इसमें कौन सा नहीं है? म्यांमार इसका सदस्य नहीं है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? डी इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पे ये प्रश्न पूछा जा सकता है जो आपके लिए कई प्रश्न यहाँ से आएगा। दूसरा, यह म्यांमार इसका एक पर्यवेक्षक देश है, सार्क देश नहीं है। और दूसरा यहाँ पे एक प्रश्न आएगा कि सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है। सभी साथी कमेंट करके बताएंगे कि सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है। जी हाँ, सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है, कमेंट करके आपको जवाब देना है। जबकि इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? डी, क्योंकि सार्क के जो सदस्य हैं वो श्रीलंका है, पाकिस्तान, मालदीव, नेपाल, भारत, भूटान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान।
आगे चलते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने डिस्प्ले पर दिख रहा है, काला सागर आर्थिक सहयोगी क्षेत्र में कितने सदस्य होते हैं? जो भी साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे। काला सागर आर्थिक सहयोग संगठन बी एस ई सी, सभी साथी फटाफट कमेंट करें। सभी साथी जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, जो सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं, वे सभी इस प्रश्न का कमेंट करके जवाब देंगे। और अगर अभी तक आपने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो पहला काम लाइक करना, दूसरा काम शेयर जरूर करिएगा। इस वीडियो को कम से कम एक हज़ार लोगों तक पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है। यह क्लास आपके जीवन की एक यादगार क्लास होगी। देखिए काला सागर की बात करें तो काला सागर आर्थिक सहयोग संगठन यह बारह देशों का है। जी हाँ, जितने लोगों ने इसका उत्तर बारह बताया उनका आंसर सही है। और आ, इसका जो उद्देश्य है वो काला सागर क्षेत्र में सहयोग शांति बनाना। इसका मुख्यालय अगर पूछा जाए, इसका मुख्यालय कहाँ पर है तो लिख लीजिएगा। जो भी साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, काला सागर आर्थिक सहयोग क्षेत्र का जो मुख्यालय है वो इस्तांबुल में है। कहाँ पर है? इस्तांबुल में है। और इस्तांबुल कहाँ पर है? तुर्की में है। कहाँ पर है ये? तुर्की में है। इस्तांबुल में है। मुख्यालय इसका कहाँ पे? इस्तांबुल में है। <clears throat> और ये कहाँ पर है? तुर्की में है। मैं आगे बढ़ा अगले प्रश्न की तरफ। यार वीडियो को शेयर करिए आप लोग। अगला प्रश्न आपके सामने डिस्प्ले में दिख रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा बिम्स्टेक का सदस्य नहीं? फटाफट कमेंट करके बताइए। आपके पास दस सेकंड का समय है और आपको फटाफट कमेंट करके जब बताना है कौन सा निम्नलिखित में से, जी हाँ, बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है। मतलब तीन विकल्प हैं और एक नहीं है। Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economical cooperation, यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यह कैसा संगठन है? यह एक प्रकार का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। अगर इसमें द, इसमें दक्षिण पूर्व और दक्षिण एशिया के देश शामिल हैं। जैसे अगर देखा जाए तो बी से हो गया बांग्लादेश आपका, बी फॉर क्या हो गया आपका बांग्लादेश हो गया, जी हाँ। और आई से अगर देखा जाए आपका तो यहाँ पर आई से इंडिया हो गया भारत, यम से म्यांमार, यस से श्रीलंका, टी से थाईलैंड, ई से भूटान हो गया और सी से नेपाल। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये हो गया बिस्मिटेक। इसका फुल फॉर्म नहीं है ये, मतलब ये मत देखिएगा यहाँ पे फुल फॉर्म मैं आपको बता रहा हूँ। इसका जो फुल फॉर्म था मैं आपको फिर से दोबारा बता दे रहा हूँ। अगर इसका फुल फॉर्म की बात करेगा तो Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation है। ठीक है, इसके जो सदस्य देश हैं वो बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, भूटान, नेपाल हैं। ठीक है, और ये बंगाली खाड़ी पर निर्भर है। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? इस प्रश्न का उत्तर होगा ये, क्योंकि श्रीलंका, थाईलैंड, बांग्लादेश है, चीन नहीं है। इसलिए जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर चार दिया उनका जवाब सही है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। जो गलत है वही सही है, डी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न आपके सामने है, संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ है? फटाफट कमेंट करिए। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ पर है? जो साथ इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएं। जो साथ इस वीडियो को देख रहे हैं फटाफट कमेंट करें। आपके पास दस सेकंड का समय है, बताइए फटाफट कमेंट करके।
सभी साथी फटाफट कमेंट करें, इसका मुख्यालय कहां पर होगा। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किया यार, क्या यार, आप लोग लाइक करिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, पैसा आपका नहीं कटेगा। अरे ऐसे मास्टर बनेंगे बताइए आप लोग। देखिए इसका जो मुख्यालय एकदम सही बताया आप लोगों ने। देखिए संयुक्त राष्ट्र का जो मुख्यालय है एक कॉम्प्लेक्स है और उन्नीस सौ बानवे में निर्माण कार्य पूरा होने के बाद इसका आधिकारिक रूप से मुख्यालय बनाया गया और ये मनहट्टम के निकट है। कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। जी हाँ, न्यूयॉर्क इसका राइट आंसर है। जी हाँ दोस्तों, न्यूयॉर्क इसका सही जवाब है, इसलिए इसको रट्टा मान लीजिएगा, न्यूयॉर्क इसका सही जवाब है। और ये 1952 में बनकर तैयार हुआ था, ये 1952 में बनकर तैयार हुआ था। यह कॉम्प्लेक्स की तरह था, मनहट्टम न्यूयॉर्क के निकट टर्टल की खाड़ी में स्थित है। किस खाड़ी में? टर्टल की खाड़ी में स्थित है। ये पूछा जा सकता है कभी खाड़ी, तो टर्टल की खाड़ी में स्थित है। शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा विविध में से एक महत्वपूर्ण टॉपिक है आज का अंतरराष्ट्रीय संगठन। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रेटन वुड्स का संस्थापक नहीं है? काफी महत्वपूर्ण, काफी यूनिक प्रश्न है। मैं चाहूंगा कि जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे सभी साथी इस वीडियो को कमेंट करके जवाब देंगे और 10 सेकंड आपके पास समय है, बताइए फटाफट कमेंट करके। ये क्लास प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे e learning with durgesh पर लाइव चलती है। जी हाँ, साढ़े मोबाइल में साढ़े नौ बजे आप अलार्म लगा लीजिए। अगर आपको सिलेक्शन लेना है, अगर आपको सरकारी मास्टर बनना है, सरकारी शिक्षक शिक्षिका बनना है, तो साढ़े नौ बजे एकदम अलार्म लगाकर बैठ जाइए। इसकी लिंक टेलीग्राम पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। देखिए यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, इसमें से कोई नहीं कह रहा ये तो गलत है। हाँ, कौन सदस्य नहीं है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ये तो है आपका, फिर विश्व बैंक है, लेकिन आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन नहीं है, और जो नहीं है वही आपका सही है। क्यों? क्योंकि विश्व बैंक एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है, यह ब्रिटेन वुड्स का संस्थान है। इसकी स्थापना 1944 में हुई थी। किसकी? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की 1944 में हुई थी। ठीक है, आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन यह इसका सदस्य नहीं है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? डी होगा। इस प्रश्न का उत्तर चौथा होगा। तो जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर डी दिया था उन सभी के जवाब पूरी तरह से सही है। जो गलत है वही सही, क्योंकि नहीं पूछा। विश्व बैंक है, आईएमएफ है, ये सभी ब्रिटेन वुड्स का संस्थान है। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। यहां से अगर आज गलती हो जाएगी, भविष्य में गलती नहीं करना। अंतर्राष्ट्रीय संगठन आपने देखा होगा, यहां चाहे यूपीटेट हो, केवीएस हो, डीएसएसबी हो, SUPERTET हो, यहां से प्रश्न आपकी परीक्षा में फिक्स आता है, इसलिए इसकी तैयारी जरूर करना है। दक्षेश, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग का प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ था? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे। जो भी साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, दक्षेश का, जी हाँ दक्षेश का जल्दी जल्दी कमेंट करेंगे और कमेंट करके जवाब देंगे। सभी साथी फटाफट कमेंट करिए। जो भी साथी वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे साथी फटाफट कमेंट करें। सभी साथी 10 सेकंड आपके पास है और आपको इन 10 सेकंड में इसका उत्तर देना है। अब हमें यह देखना है कि इसका उत्तर सबसे पहले कौन देता है।
देखिए अगर हम दक्षेश की बात करें तो इसका होगा सम्मेलन ढाका में हुआ था। कहाँ हुआ था? ढाका में हुआ था। एकदम रट्टा मार लीजिएगा, लिख लीजिएगा। कहां पर हुआ था? ढाका में हुआ था। ठीक है, ढाका इसका राइट आंसर है। हम आगे बढ़ रहे अगले प्रश्न की तरफ। अगला है जैव विविधता अभियान पर सम्मेलन का सचिवालय कहाँ है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही यूनिक प्रश्न है। जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं सभी साथी शेयर करें, कम से कम एक हजार लोगों तक पहुंचना चाहिए। टेलीग्राम पे durgeshsir सर्च करके E-Learning with Durgesh पर जुड़ेंगे, क्लास की लिंक और फ्री पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाएगी। निःशुल्क क्लास आपके लिए देश हित में, राष्ट्र हित में है, ताकि आप भी देश के एक सभ्य और सफल इंसान बन सके। तो बताइए फटाफट, जैव विविधता अभियान पर सम्मेलन का सचिवालय कहाँ स्थित है? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएंगे। देखिए एकदम सही जवाब आप लोगों ने बताया है। जैव विविधता पर आधारित सम्मेलन जो सम्मेलन का सचिवालय कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल है। ये क्या है? मॉन्ट्रियल। ये कहाँ पर है? ये कनाडा में है। कहाँ पर है? कनाडा में है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर तीसरा राइट आंसर है। जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर तीसरा दिया है उन सभी के जवाब पूरी तरह से सही हैं। जी हाँ दोस्तों, मॉन्ट्रियल इसका सही जवाब होगा। उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो जो ब्राजील में पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान जैव विविधता सम्मेलन के लक्ष्य को पूरा करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। और इसमें ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने डिस्प्ले पे दिख रहा है, संयुक्त राष्ट्र का, अच्छा ये छोड़ दीजिए अभी, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ किस वर्ष कार्यान्वित हुआ? ये काफी महत्वपूर्ण है, मुझे देखना इस प्रश्न का जवाब सबसे पहले कौन देता है। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। जी हाँ, WTO, WTO world trade organisation. देखिए पहले इसका नाम क्या था और यह कब डब्ल्यूटीओ हुआ, सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं। देखिए यह जो विश्व व्यापार संगठन था, पहले यह क्या था, इसे गैट कहा जाता था। पहले क्या कहा जाता था? इसे गैट कहा जाता था। और ये कब? उन्नीस सौ अड़तालीस में बना था। गैट का फुल फॉर्म होता था general agreement on traffic and trade. लिख लीजिएगा, कॉपी कलम लेकर बैठे हो तो। डब्ल्यूटीओ का जो पुराना नाम था वो क्या था? वो था general agreement on tariff and trade था। लेकिन फिर, फिर देखा हम लोगों ने विश्व व्यापार संगठन जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की निरीक्षण करता है, मराकेश समझौते में इसकी एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे, कब? 1995, मतलब एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में, कब? एक जनवरी 1995 में इसका नाम बदलकर डब्ल्यूटीओ कर दिया गया, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कर दिया गया। पहले इसका नाम क्या था? पहले इसका नाम गैट था। क्लियर हुआ?
इसका नाम पहले क्या था? गैट था, का general agreement on tariff and trade. तो सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएंगे कि डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म क्या होगा। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताएंगे कि डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहां पर है और डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म क्या है। दोनों का आप जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर देंगे। ठीक है, आपकी संख्या बहुत कम है यार, आप लोग शेयर कर दीजिए। जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। आगे बढ़ रहे अगले प्रश्न की तरफ। अगला आपके सामने है यूएन चार्टर में कितने सिद्धांत है। सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइएगा कि जो यूएन का चार्टर है, संयुक्त राष्ट्र का जो चार्टर है, उसमें कुल कितने सिद्धांत है। सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, बताएंगे कुल कितने सिद्धांत हैं। जो भी लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करिए। जी आप लोगों ने एकदम सही बताया, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ का फुल फॉर्म है, सभी लोगों ने एकदम सही बताया है। सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं को बहुत बहुत धन्यवाद। आप वीडियो को लाइक करने के बाद अपने फेसबुक, अपने व्हाट्सएप पे, अपने इंस्टा, ट्विटर सभी जगह शेयर करिएगा। देखिए अगर यूएनओ की बात करें तो इसके चार्टर के अनुसार संयुक्त राष्ट्र संघ उसके सदस्य आ, के धारा एक में समाहित किया गया है। अगर देखा जाए इनके अनुसार इनमें सात सिद्धांत है। कितने सिद्धांत है? सात सिद्धांतों का पालन करेंगे। और इन चार्टर पर सन फ्रांसि सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में 26 जून 1945 को हस्ताक्षर किए गए थे। इस पर कब? इन सिद्धांतों पर 26 जून 1945 में हस्ताक्षर किए गए थे। कहां पर किए गए थे? सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में किए गए थे। ठीक है, और अगर देखा जाए कि कब ये प्रभावी ढंग से लागू हुआ, तो ये प्रभावी ढंग से लागू हुआ था 24 अक्टूबर 1945। इसलिए प्रत्येक वर्ष 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसलिए इस प्रश्न को अच्छी तरह से जानते रहिएगा। अगर आपको भविष्य में भावी अध्यापक या अध्यापक के रूप में सपना सजोए हैं तो इस प्रश्न को जवाब भी देना है, नोट डाउन करके भी रखना होगा। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने है, संयुक्त राष्ट्र का गठन कब हुआ था? सभी लोग बताएं किस वर्ष में यूएनओ का गठन हुआ था। सभी लोग फटाफट कमेंट करके जवाब दीजिएगा। यूएनओ का गठन, इसे यूएनओ कहते हैं। तो सभी साथी यूएनओ का फुल फॉर्म भी बताएंगे। जो भी साथी वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे सभी साथी यूएनओ का फुल फॉर्म जरूर बताएंगे। सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं यूएनओ का फुल फॉर्म क्या है। जल्दी जल्दी कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए, सभी लोग बताइए। देखिए प्रथम विश्व युद्ध के बाद एक लीग ऑफ नेशन बनाया गया था। प्रथम विश्व युद्ध के बाद क्या बनाया गया था? लीग ऑफ नेशन। शायद आप लोग को पता होगा, जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, नहीं देख रहे हैं तो भी लीग ऑफ नेशन बनाया गया था।
ठीक है, लेकिन ये प्रथम युद्ध के बाद असफल होने के बाद यूएनओ बनाई गई, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, और इसकी स्थापना अभी जस्ट ऊपर मैंने बताया 24 अक्टूबर 24 अक्टूबर 1945 को किया गया था। ठीक है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर एकदम सही है। ए वाले इस प्रश्न का उत्तर एकदम सही दिए हैं, ए वालों का राइट आंसर है। हम आगे बढ़ रहे हैं। देखिए, आपको सरकारी अध्यापक या अध्यापिका बनना है, इस वीडियो के अंत तक बने रहना होगा और कॉपी कलम लेकर। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला है, कितने देश यूएन जनरल असेंबली के सदस्य हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यूएन के असेंबली में कुल कितने सदस्य हैं? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे। जो भी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे। यहां से एक प्रश्न आपकी परीक्षा में जरूर आते हैं। चलिए, आपको बधाई हो अगर आप सेलेक्ट हो गए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, और भगवान करे आप लोग दिन दोना रात चौगुना आगे बढ़ते रहें। तो मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। कितने देश यूएनओ जनरल असेंबली के सदस्य? फटाफट कमेंट करिए। देखिए, जी हाँ, देखिए यूएनओ में संयुक्त राष्ट्र में ये 1945 में इसका गठन हुआ, तो उसमें 50 देशों ने इसमें हिस्सा लिया था। लेकिन अगर देखा जाए इस समय एक सौ तिरानवे देश हैं। अगर पूछा जाए कि यूएनओ में कुल कितने देश हैं तो एक सौ तिरानवे देश सम्मिलित हैं। तो बताइए एक सौ तिरानवेवां देश कौन सा है? जो साथी इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे जरूर कमेंट करके बताएंगे। अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, एक सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं, शिक्षिका बनना चाहती हैं, तो जरूर कमेंट करके बताइए कि यूएनओ में का एक सौ तिरानवेवां देश कौन सा है। जी हाँ, एक सौ तिरानवेवां देश कौन सा है, फटाफट कमेंट करिएगा। जो इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। विद्यामयी को समय वीडियो को लाइक करिए और अपने सभी साथी मित्रों को शेयर जरूर करिएगा। देखिए, दक्षिणी सूडान is right answer. एक सौ तिरानवे देश जो बना था वह दक्षिणी सूडान बना था। जी हाँ, शिक्षक भर्ती के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक टॉपिक शिक्षक भर्ती का है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने है, सार का मुख्य निर्माता कौन था? जी हाँ दोस्तों, सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताइएगा। देखिए, अगर पहला जो शिखर सम्मेलन ढाका में हुआ था, अगर देखा जाए पहला जो शिखर सम्मेलन हुआ था वह 1985 में कहाँ पर हुआ था? ढाका में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? ढाका में हुआ था, याद रखिएगा। पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था? 1985 में, ये ढाका में हुआ था। क्लियर? हाँ, इसमें बांग्लादेश, मालदीव, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये सभी देश शामिल थे। ठीक, हाँ, नेपाल, भूटान। अब यहाँ पे ये बताना है कि मुख्य निर्माणकर्ता कौन था। तो जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए, सभी लोगों ने बताया ये बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति जियाउर रहमान, जियाउर रहमान ये बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति थे।
वे ऐसे प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने दक्षिण एशिया क्षेत्र में व्यापारिक संघ बनाने का पहला प्रस्ताव रखा था। जी हाँ दोस्तों, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ए है। ए वालों का राइट आंसर है। जिन साथियों ने इस प्रश्न का उत्तर ए दिया है उन सभी का जवाब पूरी तरह से सही है। संदीप जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका गोंडा से। आप लोग वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। देखिए संदीप जी आप बार बार कह रहे हैं कि वीडियो को शेयर करते रहिएगा। आगे बढ़ रहा हूं मैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य की कार्यावधि कितनी होती है? एक यूनिक प्रश्न है जो बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। अगर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे होंगे तो आपको यह प्रश्न आपको पता होगा, यह प्रश्न आपने देखा होगा, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। आप लोग एक हज़ार संख्या पहुंचाना आप लोग की जिम्मेदारी है। अगर आपको लग रहा है यह प्रश्न, यह टॉपिक इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिए, तो मेरा निवेदन है कि इस वीडियो को इतना शेयर करिएगा ताकि आपके सभी साथी मित्रों तक पहुंच जाए, क्योंकि कर भला तो हो भला। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के जो अस्थायी सदस्य होते हैं, इनमें कुल कितने होते हैं, तो याद रखिएगा इनमें अस्थायी सदस्यों की संख्या पंद्रह होती है। कुल सुरक्षा परिषद सदस्य, देखिए याद रखिएगा इसमें सुरक्षा परिषद के सदस्य, सुरक्षा परिषद के जो सदस्य होते हैं वो कितने होते हैं, पहले तो होते हैं यहाँ पे दस और ये पांच होते हैं। जो दस सदस्य होते हैं ये ये क्या होते हैं, ये अस्थायी होते हैं। ये क्या होते हैं, ये अस्थायी होते हैं। लेकिन जो पांच सदस्य होते हैं ये अस्थायी होते हैं। अगर इन पांच देशों के नाम अगर हम बात करें, इनके जो अस्थायी हैं वो चीन है, फ्रांस है, रूस, यूनाइटेड किंगडम, अमेरिका है। लेकिन इसके अलावा जितने भी हैं इनका कार्यकाल दो वर्ष का होता है। अस्थायी कितना होता है, दो वर्ष इनका कार्यकाल होता है। याद रखिएगा यह प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। अगर ये पूछ दिया जाए कि पांचों अस्थायी सदस्य कौन से हैं, तो शायद यह प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो मैं पांचों का नाम लिख दे रहा हूं। पहला चीन है, ये जानते रहिएगा। फिर आपका यूएसए है, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका, फिर यूके है, यूनाइटेड किंगडम है, फिर आपका फ्रांस है, क्या है, फ्रांस है आपका, फिर आपका रूस है। तो याद रखिएगा ये पांच अस्थायी सदस्य हैं, लेकिन पांच दस अस्थायी सदस्य हैं जिनका कार्यकाल दो वर्ष का होता है। कितने वर्ष का है, दो वर्ष का है। तो इस वीडियो को पहले आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपको समझ में आ रहा है। अगर आ रहा है तो बहुत बड़ी बात मेरे लिए है। ये क्लास जौनपुर जनपद से संचालित की जा रही है। हम आगे बढ़ रहे हैं, स्क्रीनशॉट करते रहिएगा जो आपको बेहतर लगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस संगठन का मुख्यालय जिनेवा में नहीं है? अब आपको तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो पता होगा। आजकल ऐसे प्रश्नों की काफी ट्रेंडिंग रही है, ऐसे प्रश्न बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, नहीं है वाले। तो मैं उम्मीद करता हूं इस प्रश्न का जवाब आप जरूर देंगे। जी हाँ, जी हाँ, ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, आज भी आपको मिली होंगी, कल भी मिली रहेंगी। ऑनलाइन क्लास आपको डेली मिलती रहेंगी।
सभी साथी फटाफट कमेंट करते रहें। देखिए ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप e-Learning with Durgesh के ऑफिस में आ, बात कर सकते हैं। यह क्लास जौनपुर जनपद से संचालित होती है। ठीक है, बताइए। देखिए यहाँ पे एकदम विश्व व्यापार संगठन, इसका मुख्यालय देखा जाए तो इसका जो मुख्यालय है वो क्या है? जेनेवा। विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जेनेवा। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जेनेवा। आपको तीन प्रश्न आपको तैयार हो गया, इन तीनों का मुख्यालय जेनेवा है। क्लियर? लेकिन यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय नागर विमानन संगठन काफी महत्वपूर्ण है। यहां पर इसका मुख्यालय कहां पर है? इसका मुख्यालय कनाडा के मॉन्ट्रियल में है। कहां पर है? मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल, ये मॉन्ट्रियल है। कहां पर है ये? ये कनाडा में है। कहां पर है? कनाडा में। अब आपको याद हो गया विश्व व्यापार संगठन, विश्व व्यापार संगठन जिनेवा में, विश्व स्वास्थ्य संगठन कहां पर है? ये सभी W T O, W H O, I L O, इन सभी का मुख्यालय जिनेवा में है। और जिनेवा कहां पर है ये याद रखिएगा, ये स्विट्जरलैंड में है। जिनेवा कहां पर है ये भी याद रखिएगा, स्विट्जरलैंड में है। कभी प्रश्न पूछ सकता है ये सभी कहां पर है, तो याद रखिएगा। अब उम्मीद करता हूं ये कभी आप नहीं भूलेंगे। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय जेनेवा, डब्ल्यू एच ओ क्योंकि कोरोना की वजह से पूछ सकता है, डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है? जेनेवा। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन I L O, I L O का मुख्यालय जेनेवा। इन सभी का मुख्यालय कहाँ पर है? जेनेवा में है। ठीक है, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। हाँ, ये Facebook page e learning with Durgesh, YouTube पे E-Learning with Durgesh पर फ्री क्लास चल रही है, राष्ट्र हित में देश हित में शिक्षा है, और आप इसे नोट डाउन करते चलिएगा, कॉपी कलम पर लिखते चलिएगा क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है तब। अगला प्रश्न आपके सामने है, अफ्रीका के कितने देशों देश पेट्रोलियम निर्यातक देश ओपेक के सदस्य हैं? तो सभी साथी फटाफट कमेंट करें कि कितने देश ऐसे हैं जो ओपेक के सदस्य हैं। बताइए सभी साथी फटाफट कमेंट करके, ओपेक के सदस्य कितने देश हैं? जल्दी जल्दी फटाफट कमेंट करिएगा, बताइए सभी साथी कि ओपेक के सदस्य कितने हैं। सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे और दिए गए प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। देखिए अगर ओपेक के सदस्य की बात करते हैं तो ओपेक में, ओपेक में कुल बारह सदस्य हैं। कुल कितने हैं? बारह सदस्य हैं। लेकिन यहाँ पे केवल क्या पूछ रहा है? अफ्रीका पूछ रहा है, तो अफ्रीका के चार हैं। अफ्रीका कितने हैं? चार हैं। चार कौन कौन है, आइए उनके बारे में लिख लेते हैं। पहला, अगर हम पहला देखते हैं तो लीबिया है। लीबिया क्या है? ये दुनिया का सबसे गर्म स्थान अल अजीजिया जो है वो लीबिया में है, दुनिया का सबसे गर्म स्थान। नाइजीरिया है दूसरा है, लिखते चलिएगा आप लोग अगर लिखना चाहें तो।
दूसरा क्या हो गया? नाइजीरिया। अगर हम तीसरे की बात करें तो अंगोला है, ये अफ्रीका के देश हैं अंगोला, इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं लिखवा दे रहा हूं। चौथा अगर पूछेगा आपका तो अल्जीरिया है। जी हाँ, ये चार ऐसे देश हैं अफ्रीका के। कुल देश अगर पूछेगा तो बारह, अफ्रीका के लिए पूछेगा तो बारह, कुल सदस्य देश पूछेगा तो बारह, कि ओपेक में कुल कितने सदस्य हैं? बारह हैं, लेकिन अफ्रीका में कितने हैं? चार। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए इसका राइट आंसर है। क्लियर? एनी डाउट किसी को? स्क्रीन शॉट चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बार बार बता रहा हूँ ये सिलेक्शन वाली क्लास है, ये आपके सरकारी नौकरी वाली क्लास है, ठीक है। ये क्लास साढ़े नौ बजे चलती है लर्निंग विद दुर्गेश पर, साढ़े नौ बजे प्रतिदिन लाइव चलती है, जिसका लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। Durgesh Sir सर्च करके e learning with Durgesh, Facebook page, Instagram, Twitter, YouTube, e learning with Durgesh है। देखिएगा अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? ऊपर अभी मैंने बताया था अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? I L O. सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे। अभी मैंने इसको बताया था हाल ही में, इसलिए मैं उम्मीद करता हूं सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएंगे। यार इतना हलवा वाला प्रश्न है, अगर अब आप नहीं बता रहे तो मेरा पढ़ाना बेकार है। यार आपको सरकारी नौकरी करनी है, अध्यापक बनना, शिक्षक बनना, SUPERTET परीक्षा पास करनी है, तो बताइए जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। लेकिन एक प्रश्न मैं आपसे जरूर पूछूंगा कि I L O का फुल फॉर्म क्या होगा? इसका फुल फॉर्म आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और इसका मुख्यालय जिनेवा में है, और जिनेवा क्या है? स्विट्जरलैंड में है। क्लियर हुआ? ठीक, चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, तो जिससे कोई समस्या हो रही है ऑनलाइन क्लास में तो वह फिर से दोबारा six three zero six three double four three six seven पर मैसेज करेगा, उसे सारी समस्या का निदान मिल जाएगा। अगर कोई भी समस्या आ रही है, ठीक है, जिसे कोई दिक्कत आ रही है वो यहाँ पर मैसेज करेगा, आपको व्हाट्सएप करने के बाद वहाँ पे सारी समस्या आपकी दूर हो जाएंगी। मॉर्निंग की क्लास की लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र की नवीनतम राजभाषा कौन सी है? एकदम यूनिक प्रश्न है, ट्रेंडिंग प्रश्न है जो परीक्षा में पूछा जाता है। देखिए सबसे पहली बात है 1945 में अगर यूएनओ की बात की जाए तो यूएनओ की गठन कब हुई थी? 1945 में हुई थी। अगर उसमें भाषा की बात की जाए, उस समय भाषा की बात की जाए तो जो भाषा थे वे कौन कौन से थे उस समय के? उस समय थे अंग्रेजी, ध्यान दीजिएगा ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये काफ़ी ट्रेंडिंग प्रश्न है, अंग्रेजी था। अगर हम दूसरे की बात करें तो चीनी, फ्रेंच, अंग्रेजी, चीनी, फ्रेंच, रूसी, स्पेनिश, हाँ स्पेनिश था आपका।
ये पहले उसकी भाषा थे, ठीक है। लेकिन फिर कह रहा है कि नवीनतम भाषा कौन सी है, यहाँ पे पूछा है नवीनतम भाषा कौन सी है। देखिए आपको अगर गवर्नमेंट जॉब चाहिए, अगर सरकारी नौकरी करना है, सरकारी अध्यापक बनना है, या आपकी विविध के सिलेबस में है और 30 नंबर का एक महत्वपूर्ण सिलेबस में दो प्रश्न आपकी परीक्षा में आते हैं, चाहे किसी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो आप। तो यहाँ पर देखिएगा एक सबसे बड़ा प्रश्न है कि 1973 में फिर यूएनओ ने 1973 में एक और भाषा जोड़ी, नवीनतम भाषा, वो पता किसी कौन सी है? अरबी भाषा। अरबी भाषा को जोड़ी गई। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? दूसरा इसका राइट आंसर होगा। जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर भी दिया है उन सभी के जवाब पूरी तरह से सही हैं। 20 प्रश्न का राइट आंसर है, 20 प्रश्न का सही जवाब है। जी हाँ साथियों, जितने लोगों ने प्रश्न का उत्तर दिया है अरबी, उनका जवाब पूरी तरह से सही है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं। ये शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा के विविध की एक महाभारत सीरीज है, जहां पर हम प्रत्येक दिन आपके लिए वैसे प्रश्न के टॉपिक लाएंगे जो आपके शिक्षक भर्ती परीक्षा में जरूर पूछे जाएंगे, इस बात की गारंटी है। ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। स्क्रीनशॉट चाहे तो कर ले, ये आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य प्रहरी कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार अभी हमने बताया ये है डब्ल्यू टी ओ। इसका पुराना नाम देखा जाए तो गैर था, जो मैंने आपको ऊपर पढ़ा दिया है और बता दिया। अब आपको बताना है मुख्य प्रहरी कौन है। तो उम्मीद करता हूं आप इस प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य प्रहरी कौन है। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। यार वीडियो को लाइक करने के बाद सभी साथी को शेयर कर दीजिए। जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं उतने लोगों ने लाइक तक नहीं किया है। यार हम इतनी मेहनत से पढ़ा रहे हैं तो आप इतना काम कर सकते हैं, इस वीडियो को अपने फेसबुक ग्रुप पे डाल दे, अपने फेसबुक पे डाल दे, अगर व्हाट्सएप है तो व्हाट्सएप पे डाल दे, स्टेटस पे लगा दे। और लोग जो पढ़ रहे हैं कम से कम ये केवल शिक्षक भर्ती के लिए नहीं, चाहे आप लेखपाल की तैयारी करो, पुलिस, एसआई, किसी भी तैयारी करो, संगठन से प्रश्न आता है, चाहे अंतर्राष्ट्रीय संगठन, राष्ट्रीय संगठन, एक प्रश्न आपका फिक्स है। देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसका उत्तर होगा विश्व व्यापार संगठन। क्या होगा? विश्व व्यापार संगठन। गैट के स्थान पर विश्व व्यापार व्यापार संगठन 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को 1995 में आया था। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए इसका सही जवाब है, ए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। क्लियर? हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहां पर है? अभी ऊपर हमने पढ़ाया था, अंतर्राष्ट्रीय श्रम का मुख्यालय कहां पर है। इसकी स्थापना जो हुई थी इसे कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय संघ, इसकी स्थापना 1919 में हुई थी। 1919 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय मैंने ऊपर पढ़ाया था। अगर आपने मेरी क्लास को स्टार्टिंग से पढ़ रहे होंगे, अगर हमारी क्लास प्रतिदिन ये 9:30 बजे अलार्म लगा लीजिए, अगर आपको सरकारी शिक्षक बनना है और 50 नंबर की तैयारी करनी है जिसमें 30 नंबर विविध आपके लिए है, और उसके लिए 9:30 बजे अपने मोबाइल पर आप लगा लीजिए अलार्म। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका राइट आंसर है। ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं। हाँ, ये संयुक्त राष्ट्र का एक विशेष संस्थान है और ये श्रमिकों के हितों की रक्षा के लिए नियम बनाता है। अगला प्रश्न है, पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी कार्य कर रही है? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं कि पर्यावरण के, जी हाँ, जो हमारा पर्यावरण है इसके संरक्षण के लिए कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संगठन काम कर रही है। तो जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएं। जो भी लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करिए। विद्या माई कसम है, आप लोग वीडियो को लाइक करिएगा, अपने सभी साथी मित्रों को शेयर जरूर करिएगा। इतनी मेहनत कर रहे हैं, बार बार शेयर करने को कहना पड़ता है। देखिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी कार्य कर रही है? नासा तो पर्यावरण के लिए नहीं काम कर रही है। चिपको एक आंदोलन है। यूएनओ, यूएनओ ये तो संयुक्त राष्ट्र संघ है। इसका उत्तर क्या होगा? Green peace. आप देखिए, आपने कुछ नहीं किया, थोड़ा सा दिमाग लगाया, आपको उत्तर मिल गया। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। कब हुई थी? इसकी स्थापना देखा जाए तो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। ठीक, कहाँ में हुई थी? वैंकूवर में हुई थी। वैंकूवर में हुई थी। वैंकूवर कहाँ पर है? ये कनाडा में है। कहाँ पर है? ये कनाडा में है। क्लियर? ठीक, इसका जो मुख्य उद्देश्य था ये पर्यावरण सुरक्षा था। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? एम्स्टर्डम है। अगर मुख्यालय पूछ लिया जाए, मुख्यालय कहाँ पर है? एम्स्टर्डम। एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम कहाँ पर है? नीदरलैंड में है। सोचिए, एक एक प्रश्न मैं आपको पढ़ा दे रहा हूं, इससे बाहर आपकी परीक्षा में आएगा ही नहीं। ये यार निःशुल्क क्लास है, आप लोग पढ़ लीजिए। सिलेक्शन वाली क्लास है, सरकारी टीचर बनना है ना, अध्यापक या अध्यापिका बनना है ना, या अध्यापक बनना है तो पढ़ लीजिए। इससे बाहर अगर प्रश्न आ जाएगा चैनल को छोड़ दीजिएगा। सेम यही प्रश्न आएंगे जो हम पढ़ा रहे हैं आपको परीक्षा में। देखिए, आ, इसका मुख्यालय ग्रीन पीस उन्नीस सौ इकहत्तर में इसका स्थापना हुई थी, वैंकूवर कनाडा में। इसका मुख्यालय एम्स्टर्डम में है जो नीदरलैंड में है। इसका मुख्य उद्देश्य है पर्यावरण की सुरक्षा करना होता है। ठीक है, अमेरिका द्वारा जब अलास्का में नाभिकीय हथियारों के परीक्षण के विरोध करने के लिए बनाई गई थी। ठीक, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। एक ही दिन में दो दो टॉपिक उठाएंगे हम, जहां से दो प्रश्न आपके परीक्षा में फिक्स आते हैं। स्क्रीनशॉट क्लिक कर लें आप। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से अफ्रीका का कौन सा एक देश ओपेक का सदस्य नहीं है? ऊपर मैंने पढ़ाया, मैंने आपको बार बार कहा अगर आप e learning with Durgesh की लाइव क्लास पढ़ रहे होंगे यकीनन आप यहां से सारे प्रश्न का जवाब देंगे। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए, अगर ओपेक का फुल फॉर्म पूछ लिया तब तो आप लिख लीजिएगा organisation of petroleum exporting countries. हाँ, O for organisation, organisation of, P for petroleum, E for exporting, C for countries. कौन सदस्य नहीं है, मैंने ऊपर बताया था। इसकी जो स्थापना हुई थी, अगर पूछा जाए कि ओपेक की स्थापना कब हुई थी, यह प्रश्न आपके परीक्षा में पूछ, देखिए कई तरह से प्रश्न आ सकता है। इसकी जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ साठ को हुई थी। उन्नीस सौ साठ में कब, ये भी पूछ सकता है, तो भैया चौदह नवंबर नाइनटीन सिक्सटी में हुई थी। अगर इसका मुख्यालय देखा जाए तो मुख्यालय कहां पर, हेडक्वार्टर कहते हैं उससे, मुख्यालय कहां पर है? वियना में है। इसका मुख्यालय कहां पर? वियना में। वियना कहां में है? ऑस्ट्रिया में है, ऑस्ट्रिया में है। लिख लीजिएगा अगर आप लोग को सिलेक्शन लेना है तब, नहीं लेना है तो भाई कोई बात नहीं, ऑस्ट्रिया में। अगर इसमें देश देखा जाए, अल्जीरिया है, अंगोला है, Ecuador, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Qatar, Saudi Arab, संयुक्त अरब अमीरात, वेनेजुएला। ठीक, यहाँ पर कुल ओपेक में बारह सदस्य हैं, बारह, यहाँ पे एक लाइन और लिख दें, बारह सदस्य देश हैं, बारह सदस्य देश हैं। कितने देश हैं? बारह सदस्य देश हैं कुल। कितने हैं? बारह सदस्य देश हैं आपके। कौन कौन लिख लीजिएगा, अल्जीरिया है, अंगोला है, नाइजीरिया है, कतर, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, वेनेजुएला, इक्वाडोर, ईरान, इराक, ये बारह ऐसे देश हैं। और इसका फुल फॉर्म मैंने बता दिया ओपेक का, organisation of petroleum exporting country. इसका मुख्यालय वियना में, ऑस्ट्रिया। ठीक है, हाँ लिख लीजिएगा ओपेक का full form organisation of petroleum exporting countries. मैं आगे बढ़ रहा हूं, स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, क्योंकि इससे ज्यादा अगर कोई पढ़ा दे, इससे ज्यादा कोई व्याख्या करके पढ़ा दे, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत सारे यूट्यूबर आते हैं, प्रश्न का उत्तर बताते हैं, आगे बढ़ते हैं, लेकिन हम इसकी थियरी भी करा रहे हैं। एक तरह से हर एक प्रश्न की थियरी आप कर रहे हैं। भले आप वीडियो को लाइक करें ना करें, शेयर करें ना करें, लेकिन साढ़े नौ बजे लाइव जरूर आ जाइए, अलार्म लगा के रख लीजिएगा। टेलीग्राम पे इसकी लिंक जाएगी। ओपेक में टोटल मेंबर बारह हैं, अफ्रीका के चार हैं, अफ्रीका के चार हैं, बाकी बारह देश हैं। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा देश nuclear supplier group N S G nuclear supplier group का सदस्य नहीं है? तो जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइएगा। अगर देखा जाए तो एनएसजी में वर्तमान समय में कुल पैंतालीस देश हैं। कितने देश हैं वर्तमान समय में? यहां पर, यहां पर कुल कितने हैं? पैंतालीस देश हैं। नाभिकीय आपूर्तिकर्ता समूह से देशों का जो समूह है, ये नाभिकीय जो परमाणु जो अस्त्र है उसे निरस्त करने का काम करती है। और पहले इसमें सात सदस्य थे, जब ये बना था ना तब इसमें सात सदस्य थे।
लेकिन आज इसमें कितने हैं? आज इसमें 45। मैं एक प्रश्न आपसे पूछूंगा, यहां पर इसका सदस्य देश कौन सा नहीं है? तो याद रखिएगा ईरान इसका सदस्य देश नहीं है, और जो नहीं है वही इसका सही है। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ईरान इसका सदस्य देश नहीं है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर डी इसका राइट आंसर होगा। डी इस प्रश्न का सही जवाब होगा। कौन सा गलत है, मतलब सदस्य नहीं है पूछा है, ध्यान दीजिएगा नहीं है माने कौन गलत है, तीन है और एक नहीं है, फ्रांस है, रूस है, ये लेकिन ये नहीं है, और इसलिए इसका उत्तर ईरान होगा। डी इसका सही जवाब। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा संगठन प्रत्यक्ष रूप से बाल कल्याण से संबंधित है? बताइए सभी लोग फटाफट, सभी साथी फटाफट कमेंट करें, कौन सा संगठन प्रत्यक्ष रूप से बाल कल्याण संबंधित है? एक यूनिक प्रश्न है, सभी साथी फटाफट कमेंट करें, कौन सा संगठन प्रत्यक्ष रूप से बाल कल्याण संबंधित है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए बाल कल्याण का मतलब क्या होगा यहाँ पे, देखिए इसका प्रश्न का उत्तर होगा यूनिसेफ, इसका राइट आंसर होगा यूनिसेफ। कई बार आपने पढ़ा होगा यार, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष की स्थापना, हाँ यार अगर इसकी स्थापना देखी जाए यूनिसेफ की तो कब हुई थी? यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946 में हुई थी। अगर इसकी हेडक्वार्टर की बात की जाए, इसका हेडक्वार्टर क्या है बताइए, इसका मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क है। हाँ लिख लीजिएगा, न्यूयॉर्क है मालिक। पूछ लिए यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पे? न्यूयॉर्क में है। इसकी स्थापना कब हुई थी? ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी। बस इससे ज्यादा प्रश्न नहीं आएगा आपके, ठीक है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। आपके मन में कोई डाउट, कोई प्रश्न हो तो कमेंट करके पूछिए। क्या आप लोग को भी शिक्षक भविष्य में बनना है ना, तो दो प्रश्न यहाँ से फिक्स आएगा, बार बार कह रहा हूँ। शिक्षक भर्ती परीक्षा हो, केवीएस हो, कोई भी भर्ती परीक्षा हो, यहाँ से दो प्रश्न फिक्स है विविध में। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को क्या कहते हैं? पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को कहते हैं, बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके, सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइए। देखिए पर्यावरण विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को जो कहते हैं, क्या कहते हैं, फटाफट कमेंट करिए, एकदम राइट आंसर। देखिए यहां पर होगा अर्थ समिट, भूमि शिखर, इसका राइट आंसर है। यार 1942 में रियो डी जेनेरियो जो ब्राजील में 177 देशों द्वारा पृथ्वी सम्मेलन आयोजित किया गया था बहत्तर में, 1972 में, और फिर 2002 में जोहान्सबर्ग में आयोजित किया गया था। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा?
ठीक, तीसरा इसका राइट आंसर। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहां पर है? अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहां पर है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहां है? फटाफट कमेंट करिए। जो साथी वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करिए। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहां पर है? शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा की महामैराथन क्लास है, यहां से दो नंबर आपकी परीक्षा में फिक्स आने हैं। देखिए अंतरराष्ट्रीय इसका मुख्यालय कहां पर है? अभी मैंने ऊपर पढ़ाया था, वियना में है। और वियना कहां में? ऑस्ट्रिया में है, ऑस्ट्रिया में है। ठीक, वियना इसका राइट आंसर है। क्या होगा? वियना इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहां पर है? वियना में है। मानव विकास सूचकांक कौन तैयार करता है? एच, इसे कहते हैं H D I, human development index, human development index, मानव विकास सूचकांक। सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइए, सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताइएगा। एच डी आई शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा जो एमसीक्यू होती है उसकी महत्वपूर्ण सीरीज आपके लिए प्रतिदिन दो नंबर की तैयारी आपके E-Learning with Durgesh पर होती है। अगर आपको दो नंबर तैयार करना है इस वीडियो के अंत तक आपको बने रहना होगा। बताइए फटाफट कमेंट करके। देखिए एच डी आई की बात कर जाए तो इसमें स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन का स्तर यही मापा जाता है। यह संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम है। ना होगा विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ नहीं होगा। देखिए यहां पर डब्ल्यू एच ओ नहीं होगा, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा को I am F नहीं होगा, I am F नहीं होगा, डब्ल्यू टी ओ नहीं होगा। इसका उत्तर क्या होगा? ए होगा। तो जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर ए बताया था उन सभी के जवाब क्या है? सही है। मैंने ए वालों का राइट आंसर है, ए वालों का सही जवाब है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। ठीक, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? अब बताइए, यूनिक प्रश्न है, यह प्रश्न आपकी परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। अगर मैं पूछ दूं अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां पर है, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां पर है? तो भैया कमेंट करके बताइए, आपको सिलेक्शन लेना है, सरकारी नौकरी करनी है तो प्रश्न का उत्तर देना चाहिए, गलत या सही आपको जवाब जरूर देना चाहिए। अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश हैं? एक प्रश्न यहां से बनेगा कि अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां पर है? तो हेग में है, नीदरलैंड की में, नीदरलैंड के हेग में है। लेकिन यहां पर न्यायाधीश के बारे में पूछा गया, तो यहां पर सामान्य सभा से कुल पंद्रह न्यायाधीश चुने जाते हैं। कितने? पंद्रह न्यायाधीश चुने जाते हैं। और ये न्यायाधीश कितने के लिए होते हैं? नौ वर्षों के लिए। अगर इनका कार्यकाल पूछा जाए, इनका कार्यकाल कितना होता है, तो सर कहेंगे नौ वर्ष का। नौ वर्ष का इनका कार्यकाल होता है। ये अंतरराष्ट्रीय की बात कर रहा है, इनका आ, क्या होता है? हेग होता है। और, और यहां पर तीसरे साल पंद्रह न्यायाधीशों में से पांच चुने जाते हैं। माने इन पंद्रह में से कैसे चुने जाते हैं? तीन गुणे पांच, माने तीन वर्ष पर पांच, फिर तीन वर्ष पर पांच, फिर तीन वर्ष पर पांच। मतलब यह क्या होता है कि कार्यकाल इनका नौ वर्ष का हो जाएगा, प्रत्येक तीन तीन वर्ष पर ये चुने जाते हैं। ये बात ध्यान दीजिएगा, जैसे हमारे यहाँ राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं, सेम इसी तरह अंतर्राष्ट्रीय न्यायालयों में जज की भी नौ साल कार्यकाल होता है और प्रत्येक तीन तीन वर्ष पर, ठीक है, पांच पांच चुने जाते हैं। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? नौ वर्ष पर पंद्रह, ठीक है, तो पंद्रह न्यायाधीश हो जाएंगे। तो ये कॉन्सेप्ट अगर आप समझ जाएंगे यकीनन आप परीक्षा में सफल होंगे। ये आपके सिलेक्शन वाली क्लास है। अगर इससे बेहतर कोई पढ़ा दे किसी भी चैनल पर, यूट्यूब को अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। लेकिन अगर आपको लगे इससे बेहतर कोई नहीं पढ़ाता तो आप वीडियो को लाइक करने के बाद अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा। हमारा दूसरा चैनल है स्टडी विद durgesh sir, बाकी क्लासेस उस पर चलती है मेरी, उसको भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। E-Learning with Durgesh पर निःशुल्क शिक्षा आपके लिए है, राष्ट्र हित के देश हित में शिक्षा है, ताकि आप भी एक बेहतर और सभ्य नागरिक बन सकें। अगला प्रश्न आपके सामने है, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा हर दो वर्ष दो अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? ये मैंने पढ़ाया है। अगर आप हमारे क्लास को रेगुलर पढ़ रहे होंगे तो आप इस प्रश्न का जवाब जरूर दीजिएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा हर दो वर्ष अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? फटाफट कमेंट करिए यार। आप नौकरी करने की तैयारी कर रहे हैं और आप ऐसे प्रश्न का जवाब नहीं दे पा रहे, मैंने पढ़ाया है। अगर आप ऐसे प्रश्न का जवाब नहीं दे पा रहे, मेरा पढ़ाना बेकार है। बताइए। देखिए, पंद्रह जून दो हज़ार सात को, पंद्रह जून दो हज़ार सात से यूएनओ ने संयुक्त राष्ट्र महासभा ने प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर को अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। महात्मा गांधी के जन्मदिवस पर 2 अक्टूबर को अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाने, कब से? 15 जून 2007 से। यह भी एक प्रश्न बन गया आपका, कब से? 2007 से। इसलिए इसका उत्तर क्या होगा? ए इसका राइट आंसर, एक इसका राइट आंसर। अब आपको समझ में आ रहा है ना, आपको लग रहा है आप शिक्षक बन जाएंगे क्योंकि ये शिक्षक बनाने वाली क्लास है। अलार्म लगा लीजिए अगर आपको सेलेक्ट होना है। अगर आपकी संख्या बेहतर नहीं हो रही है तो मुझे पढ़ाना बेकार है यार। साढ़े नौ बजे लाइव आएंगे आप लोग, एकदम अलार्म लगा लीजिए। बाकी सभी क्लास की लिंक टेलीग्राम पे आपको मिलेगी, ठीक है। हम आगे बढ़ रहे हैं। निम्नलिखित में संस्थाओं में कौन सी संस्था अक्टूबर 2 को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस घोषित किया? सेम प्रश्न को पलट दिया है, सेम प्रश्न को पलट दिया है। मैं उम्मीद करता हूं आप अगर ये पलट दिया है आप इसका उत्तर जरूर बताएंगे। देखिए क्लास के जो लिंक है टेलीग्राम पे, फ्री क्लास के सभी लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। Durgesh Sir सर्च करेंगे या फिर इसके डिस्क्रिप्शन में है, Durgesh Sir सर्च करके e learning with Durgesh, Facebook page, Instagram, Twitter, YouTube, e learning with Durgesh पर फ्री क्लास ले सकते हैं। आज गेस्ट टीचर के तौर पर मेरी क्लास यहाँ पे फ्री होगी। देखिए अभी मैंने बताया संयुक्त राष्ट्र महासभा ने कब, मैंने समय भी बताया था यार, कब बताया था? पंद्रह जून से, पंद्रह जून कब से? 2007 से। क्लियर? प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर को मनाया जाने लगा, माने 2007 से। क्लियर? एनी डाउट किसी को नहीं है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ में कौन सी कामकाज की भाषा नहीं है? ऊपर मैंने पढ़ाया है, ऊपर हमने आपको पढ़ाया है निम्नलिखित में से कौन सी कामकाज की भाषा नहीं है, माने तीन है और एक नहीं है। मैंने बताया था कि जो यूएनओ है, यूएनओ ये 1945 में इसकी जब स्थापना हुई थी, इसमें कौन कौन से देश भाषा थे? फ्रेंच था, स्पेनिश था और क्या था? फ्रेंच, स्पेनिश, चीनी, चीनी, रूसी, अंग्रेजी। लेकिन फिर आगे चलकर 1973 में अरबी जोड़ लिया गया, लेकिन जापानी इसका शब्द नहीं है। चीनी, फ्रेंच, रूसी, अंग्रेजी, स्पेनिश, अरबी को शामिल किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में, तिहत्तर में सॉरी, लेकिन इसमें जापानी भाषा नहीं है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वह क्या होगा? चौथा या डी का राइट आंसर होगा। माने जो गलत है वही सही है। ऊपर मैंने पढ़ाया है। अगर आज ही मेरी क्लास अगर स्टार्टिंग से साढ़े नौ बजे से है, चाहे फेसबुक पे लाइव पढ़ रहे हो चाहे यूट्यूब पे लाइव पढ़ रहे हो, आपका जवाब तो मिल गया होगा। क्लास बेशक बड़ी होगी कि सिलेक्शन वाली क्लास है, सरकारी नौकरी वाली क्लास है आपकी, ठीक है। आप वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा। चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ।
हाँ, अच्छा लगा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मेरा भी चैनल है स्टडी विद दुर्गेश, उसके बाद बेसिक लर्निंग विद दुर्गेश जो मैंने बच्चों के लिए खुद का मेरा चैनल बनाया है, उसको भी चाहे सब्सक्राइब करके बेल आइकन आप दबा दीजिएगा, ताकि उस पर भी हम लाइव ले सके गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए, निःशुल्क शिक्षा के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किसको विश्व बैंक कहा जाता है? जो इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं कमेंट करेंगे और कमेंट करके बताएंगे। बताइए, संयुक्त राष्ट्र संघ की छह भाषा आधिकारिक है, छह के नाम मैंने ऊपर बता ही दिया था। बताइए किसको विश्व बैंक भी कहा जाता है? किसको विश्व बैंक भी कहा जाता है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। देखिए ऑनलाइन क्लास के लिए आप लोग six three zero six three double four three six seven पर जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन क्लास, नोट्स ये सभी जौनपुर से मिलती हैं। जौनपुर से हैं तो जाके जुड़ सकते हैं। और इस सिलेक्शन लेना है तो जरूर जुड़िएगा E-Learning with Durgesh से। सभी साथी देखिए, बहुत सारे लोग बता रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष I am F, लेकिन ये गलत है। आई बी आर डी होगा, आई बी आर डी अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक होगा। ठीक है, ये मध्यम आय वाले जो विकासशील देश हैं उन्हें लोन प्रदान करता है। इसे विश्व में विश्व बैंक के नाम से जाना जाता है। यह विश्व बैंक का संस्थान है जो विकासशील या गरीब देशों को आर्थिक विकास के लिए प्रोत्साहित करता है, इसलिए इसे विश्व बैंक की संज्ञा दी जाती है। क्या की जाती है? विश्व बैंक की इसे संज्ञा दी जाती है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? दूसरा इसका राइट आंसर होगा, आईबीआरडी को अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक। क्लियर हुआ? सभी लोग समझ लीजिएगा। सभी साथी जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, मैंने आपसे बार बार कहा यहां गलती हो जाए परीक्षा में गलती मत करिएगा। अगर आप एकेडमिक कम है, अगर आपकी परसेंटेज कम है, अभी भी आपके पास मौका है शिक्षक भर्ती के तहत आप अपने आप को नौकरी प्राप्त करने का। अगर आपकी एकेडमिक कम है तब भी, क्योंकि अभी भी आप सुधार कर सकते हैं। कुछ लोग भर्ती का इंतजार करेंगे, वो पूछेंगे भर्ती कब है, लेकिन आप सिलेक्शन की बात करिए। भर्ती तो चाहे जब आएगी, लेकिन आपकी तैयारी काफी महत्वपूर्ण होगी। इसलिए आप लोग तैयारी की बात करिए, क्या आप कितना तैयार हैं। हम आगे बढ़ रहे अगले प्रश्न की तरफ। एक सवाल हम आपसे पूछेंगे और आप यस या नो में जवाब देंगे। क्या जितने लोग इस वीडियो को देखेंगे, क्या आप सभी प्रतिदिन साढ़े नौ बजे E-Learning with Durgesh पर लाइव रहना चाहेंगे? अगर हाँ तो यस करिएगा, नहीं तो यन करिएगा। जो भी प्रतिदिन चाहे वीडियो को लाइव देख रहे हो चाहे बाद में देख रहे हो, कम से कम आप एक हज़ार से ज़्यादा संख्या ले चलिए लाइव सेशन के। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो हम और ज़्यादा क्लासेस आपकी बढ़ा देंगे।
ठीक, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कभी मैंने कई बार आपको बता दिया, कई बार, मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने एक बार भी नहीं बताया। देखिए, इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। उस समय इसमें कुल 50 सदस्य देश थे, लेकिन आज इसमें सदस्य देश की संख्या कितनी हो गई है? एक सौ तिरानवे सदस्य देश है। लेकिन जब इसकी स्थापना हुई थी तब इसमें 50 सदस्य थे। अब पूछा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत, भारत जो भारत था वो कब इसका सदस्य बना, सभी साथी कमेंट करके बताएं। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, अगर ये प्रश्न आ जाएगा कि यूएनओ में का सदस्य भारत कब बना, तो जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे जरूर कमेंट करके बताएंगे। सभी भावी शिक्षक और शिक्षिकाएं, अध्यापक, अध्यापिकाएं, सभी फटाफट कमेंट जरूर करिएगा। सभी विषय चलेंगे जब आपकी संख्या 1000 से पार होगी। आपकी जिम्मेदारी है इस वीडियो को 1000 से पार कैसे ले जाएं। तो जितना मैं मेहनत करता हूं उतनी मेहनत आप भी करें। अपनी फेसबुक पे लिखें, अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे लिखें कि 9:30 बजे क्लास जरूर पढ़ें अगर आपको सरकारी शिक्षक बनना है तब। इसलिए ये किसी भी परीक्षा में, चाहे आप लेखपाल की तैयारी करो, यूपीएसआई की तैयारी करो, जहां भी जीएस या विविध आता है वहां आपकी परीक्षा में जरूर आएगा। तो भारत जो है वो 24 अक्टूबर को ही सदस्य बन गया था। जी हाँ, स्थापना दिवस पर ही भारत इसका सदस्य देश बन गया था। इसलिए इस बात को याद रखिएगा, भारत 24 अक्टूबर 1945 को सदस्य देश था। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर तब भी सी ही होगा। क्लियर? क्लियर हुआ? कोई दिक्कत, कोई समस्या आपका? ठीक है, हम आगे बढ़ने अगले प्रश्न की तरफ। अब हम लोग जैसे जो ऑनलाइन क्लास में भी पढ़ेंगे ना, केवल उसी टॉपिक को पढ़ेंगे जहां से परीक्षा में आपके बार बार प्रश्न आते हैं, और ऐसा आप लोगों को करना है। ठीक, एक प्रश्न है, विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर है? विश्व बैंक का, इसे वर्ल्ड बैंक कहते हैं। बताइए फटाफट कमेंट करके कि वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर है? सभी साथी फटाफट कमेंट करके बताएंगे विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर है। सभी साथी फटाफट कमेंट करें जो इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। जी हाँ, वाशिंगटन डीसी इसका राइट आंसर है। विश्व बैंक का जो मुख्यालय है वो कहां पर है? वाशिंगटन डीसी में है। तो जितने लोग इस प्रश्न का उत्तर दूसरा बताया है उनका जवाब सही है। क्लियर? ठीक है, हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। लीग ऑफ नेशन की स्थापना कब हुई थी? सभी साथी फटाफट कमेंट करेंगे और कमेंट करके जवाब देंगे कि लीग ऑफ नेशन की स्थापना कब हुई थी। देखिए, लीग ऑफ नेशन क्या था? यह भी एक राष्ट्र संघ था।
ये भी क्या था? राष्ट्र राष्ट्रसंघ था, लीग ऑफ नेशन। और ये पेरिस के जो शांति सम्मेलन हुआ था, पेरिस का शांति सम्मेलन, उसके फलस्वरूप इसकी स्थापना हुई थी। और ये यूएनओ का पुराना नाम है, ये यूएनओ का पुराना नाम क्या है? League of Nation, League of Nations. सोचिए, ये यूएनओ का पुराना नाम है और इसकी स्थापना हुई थी 10 जनवरी 1920 को, प्रथम विश्व युद्ध के बाद। क्लियर हुआ? 10 जनवरी के बाद। और इसके संस्थापक कौन थे? अगर पूछा जाए संस्थापक कौन थे इसके, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसके संस्थापक कौन थे? वुडरो विल्सन, एकदम इंपॉर्टेंट। अगर आपको सरकारी नौकरी करनी है तो भैया इसको तैयार करना होगा। वुडरो विल्सन थे, वुडरो विल्सन इसके संस्थापक थे। एकदम रट्टा मार लीजिएगा। क्लियर हुआ? एनी डाउट किसी को? जो लोग लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताएं। समझ में आ गया सबको? कोई डाउट नहीं है ना? ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। अंतरराष्ट्रीय राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को का मुख्यालय कहां पर है? सभी साथी फटाफट कमेंट करें। डेली क्लास के लिए, सभी फ्री क्लास के लिए आप टेलीग्राम पे durgeshsir सर्च करके e learning with durgesh पर जुड़ जाए। ये क्लास आपको रात साढ़े नौ बजे e learning with durgesh के फेसबुक पेज, यूट्यूब पर लाइव चलती है, जो पूरी तरह से निःशुल्क है। बाकी अन्य online class, offline class Jaunpur से e learning with durgesh पर संचालित होती है, उनसे जाकर आप उनसे बात कर सकते हैं। उनके ऑफिस का नंबर है e learning with durgesh के six three zero six three double four three six seven, जहाँ पे आपको क्लास और नोट सभी मिल जाते हैं। लेकिन इस प्लेटफॉर्म से हम आपको फ्री देते हैं। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर है? देखिए यूनेस्को की बात की जाए तो इसकी स्थापना, यूनेस्को जो थी इसकी मुख्यालय, इसकी स्थापना 16 नवंबर को हुई थी, 16 नवंबर 1945 को हुई थी। ठीक, इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। कहाँ पर है? पेरिस के फ्रांस में इसका मुख्यालय है। क्लियर? इसका कार्य शिक्षा, समाज विज्ञान, प्रकृति, संस्कृति, संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना है। क्लियर हुआ? अब देखिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए इसका सही जवाब होगा, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। ठीक है, चलिए आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की तरफ। कौन सी संस्था को विश्व बैंक के सुलभ कर्ज विंडो के नाम से जानते हैं?
सभी साथी फटाफट कमेंट करें। विश्व बैंक के सुलभ कर्ज विंडो काफी यूनिक है, एक तरह संज्ञा दी जाती है, ये प्राय प्रश्न पूछा जाता है। सॉफ्ट लोन विंडो कहते हैं इसे, क्या कहते हैं? सॉफ्ट लोन विंडो। इसे क्या कहते हैं? सॉफ्ट सॉफ्ट लोन विंडो, बताइए किसे कहते हैं? अंतरराष्ट्रीय विकास संघ, अंतरराष्ट्रीय विकास संघ आईडीए। ये विश्व में निर्धनतम विकासशील देशों के लोन प्रस्तुत करती है। आईडीए विश्व बैंक समूह का एक सदस्य है। इसका मुख्यालय जो है वाशिंगटन डीसी है। क्या है इसका मुख्यालय? अगर देखा जाए हेडक्वार्टर तो वाशिंगटन डीसी है। ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी है। इसका उत्तर क्या होगा? बी इसका सही जवाब होगा। क्लियर? कोई दिक्कत, कोई समस्या यहाँ पे कमेंट करके पूछ सकते हैं आप लोग। चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के जो सुरक्षा परिषद में दस अस्थायी सदस्य होते हैं, इनका कार्यकाल कितना होता है? दस अस्थायी होते हैं प्लस पांच अस्थायी सदस्य होते हैं, पांच अस्थायी सदस्य होते हैं। ठीक है जी हाँ, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। सभी साथी फटाफट कमेंट करें। मैंने ऊपर पढ़ाया है, अगर आप इस क्लास को रेगुलर पढ़ रहे होंगे ना तो गलती नहीं करेंगे। देखिए यहाँ पे दस अस्थायी सदस्य होते हैं जिनका जो कार्यकाल होता है वो दो वर्ष का होता है। ठीक, पांच अस्थायी हैं, रूस है, फ्रांस, चीन, अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस। मतलब रूस, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन, अमेरिका इसके अस्थायी सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रतीक क्या है? फटाफट कमेंट करके बताइएगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रतीक क्या है। चलिए ये आज का आखिरी प्रश्न है, इसी के साथ आज की क्लास खत्म हो जाएगी। और आप सभी से निवेदन है कि डेली क्लास के लिए साढ़े नौ बजे e learning with durgesh पर आप लाइव आ जाएंगे। इसका लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी। अगर वहाँ लिंक नहीं मिलेगी तो durgeshsir सर्च कर कर e learning with durgesh पर जुड़ेंगे तो फ्री क्लास, फ्री नोट्स, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी, टाइम टेबल मिल जाएगा, सभी चीज़ें जी हाँ, ऑनलाइन सभी क्लासें मिल जाएगी। उसके अलावा यदि कोई जानकारी चाहिए e learning with durgesh पर आप six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके अन्य जानकारी ले सकते हैं। हमारी क्लासेज जो होंगी वो आपको निःशुल्क मिलेंगी। ये जौनपुर जनपद से संचालित की जाती है। अब आपको ये बताना है कि यहाँ पे उसका जो प्रतीक क्या है, चिन्ह इसका क्या है।
बताइए सभी साथी फटाफट कमेंट करके। देखिए यहाँ पर अगर आप ये देखेंगे तो इसका जो ध्वज था, इसका जो ये था वो उन्नीस सौ सैंतालीस में आया। कब? उन्नीस सौ सैंतालीस में, जब भारत आज़ाद हुआ तब इसका आधिकारिक झंडा आया था। इसके जो आधिकारिक फ्लैग था, झंडा था, वो उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था, ठीक है। और इसमें हल्के नीले आधार पर श्वेत केंद्र था, एक वृत्ताकार मानचित्र था जैसे उत्तरी ध्रुव पर दिखाई देता है, ठीक है। और जैतून शाखाओं द्वारा घिरा हुआ होता है, और जो जो जैतून की शाखाएं होती हैं वो शांति का प्रतीक होती है, ठीक है। जैतून की शाखाओं से घिरा होता है, किसके? जैतून के शाखाओं। क्लियर? चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद है सभी का। आज की क्लास यहाँ पे खत्म करते हैं। बाकी क्लास के लिए टेलीग्राम पे जुड़े रहेंगे, अन्य सभी क्लास की लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलती रहेगी। और E-Learning With Durgesh पर जुड़े रहने बहुत बहुत धन्यवाद। एज ए गेस्ट फैकल्टी के रूप में मैं E-Learning With Durgesh पर राष्ट्रहित में, देश हित में निःशुल्क शिक्षा आपको दे रहा था, ताकि आप भी सरकारी नौकरी की जो पाने की राह है वो आपके लिए आसान हो जाए। ऐसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आते हैं। अभी ये सीरीज पूरी खत्म नहीं हुई है, इसकी पार्ट टू अगली सीरीज साढ़े नौ बजे E-Learning With Durgesh पर होगी। और नोटिफिकेशन आपके पास भले न जाए कि लिंक आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, और इसको अपने साथी मित्रों को पहुंचा दीजिएगा। अगर आपकी संख्या और बेहतर रहेगी तो ये क्लास विविध माने पचास नंबर की तैयारी के बाद और आगे भी बढ़ती रहेगी, लेकिन वो आपकी जिम्मेदारी है कि आप इसे कितना आगे बेहतर बढ़ाना चाहते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, बेस्ट ऑफ लक। अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो जरूर पूछ सकते हैं, क्योंकि मेरा उद्देश्य आपका सिलेक्शन है, मेरा उद्देश्य आपको सरकारी नौकरी की राह स्लो करना है, न कि जो उसकी राह है उसको नज़दीक लाना है, और उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। अच्छा स्वास्तिक जी, आज भर के इंतजार करिए, कल आप देख लीजिएगा, आपको ऐड कर दिया गया होगा, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। स्वास्तिक जी, आप इस नंबर पर व्हाट्सएप दोबारा कर दीजिएगा, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कहाँ दिक्कत आ रही है। क्लियर? इसी कोई भी अगर दिक्कत आ रही होगा तो ये E-Learning With Durgesh के ऑफिस का नंबर है, आप वहाँ से व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। कोई भी अगर दिक्कत आ रही हो आपको, कोई भी समस्या आ रही हो तो यहाँ से आपको केवल व्हाट्सएप करिए, कॉल मत करिएगा, ठीक है। चलिए, सॉफ्ट लोन विंडोज, एक प्रश्न आया है कि सॉफ्ट लोन विंडोज क्या होता है। देखिए इसमें क्या होता है, जो गरीब देश होते हैं, विकासशील देश होते हैं, उन्हें आर्थिक प्रोत्साहन देने के लिए, उनकी संपत्ता को बढ़ावा देने के लिए उन्हें एक राशि दी जाती है, सहायता दी जाती है, ठीक है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है, उसे हम सॉफ्ट लोन कह देते हैं। हम्म, विंडो के रूप में जाना जाता है, क्योंकि यह निर्धनतम जो विकासशील देश हैं उन्हें रियायती लोन पर, माने कम ब्याज दर पर उन्हें लोन दी जाती है। हाँ, दोबारा तिबारा मैसेज करिए। हाँ, जिसको भी ज्वाइन नहीं किया गया दोबारा मैसेज करेगा, क्योंकि मैसेज इतने ज़्यादा आते हैं ना, हज़ारों में मैसेज आते हैं, तो कुछ देर के बाद नीचे चला जाता है, इसलिए आप दोबारा मैसेज करेंगे, ऊपर आ जाएगा, आपकी रिप्लाई मिल जाएगी। ठीक है, जिसको दिक्कत हो वो दोबारा कर लेगा। और और कोई चाहिए तो मेरे व्यक्तिगत नंबर पर देख लीजिएगा, मैं भी चेक करा दूंगा। ये मेरा व्यक्तिगत नंबर है, लेकिन नाम जरूर लिख के भेजिएगा ताकि मैं आपको जान सकूं। ठीक है, ये मेरा व्यक्तिगत नंबर है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। ठीक है, बाय बाय। चलिए, कोई भी प्रश्न, कोई भी सवाल होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, वहां पे E-Learning with Durgesh के जो लोग होंगे आपके जवाब जरूर देंगे। चलते हैं, बाय बाय। ईश्वर करे आप सभी साथी जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे थे वे सरकारी नौकरी जल्दी से करें और अपने माता पिता, अपने परिवार को उम्मीदों पर खरा उतरें और आप अपना बेहतर दें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत। फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।